कोविड पैंडेमिक के बाद विश्व के कई देशों में बच्चों में हेपेटाइटिस या लीवर इन्फ्लामेशन के केस तेज़ी से बढ़े हैं। WHO के अनुसार ब्रिटेन में 200 नए केसेस मिले हैं 16 साल से कम उम्र के बच्चों में, जो कि हेपेटाइटिस से मिलता जुलता लीवर संबंधित बीमारी है। और ये सभी केस उन बच्चों में मिले हैं जो पहले से स्वस्थ हैं, यानी कि उनको पहले से कोई हेपेटाइटिस के इन्फेक्शन नहीं हुए थे। और ये जो स्ट्रेन है वो हेपेटाइटिस के ए, बी, सी, डी और ई से बिल्कुल अलग स्ट्रेन है जो अभी इन्फेक्शन काउज कर रहा है। यह वायरस हेपेटाइटिस नहीं है, संभवतः यह वायरस का समूह एडिनो वायरस हो सकता है। अभी तक एडिनो वायरस के निन्यानवे ऐसे नोन स्ट्रेन हैं जो इंसानों में इन्फेक्शन कर सकता है। यह स्ट्रेन संभवतः एफ फोर्टी वन हो सकता है। Adenovirus are non enveloped virus with an icosahedral nucleic capsid containing double stranded DNA genome. How COVID responsible for infection and converted in new type of complication in liver in pediatrics. Lockdown के दौरान बच्चे आम वायरस के संपर्क में नहीं आए। अब जब सब कुछ ओपन हो गया है तो उनका सामना एक के बाद एक नए वायरस से हो रहा है। इनमें उनका इम्यून सिस्टम हाइपर एक्टिव हो जा रहा है और यह लीवर को इन्फ्लामेशन काउज कर दे रहा है। ये एक साइंटिफिक एनालिसिस करके देखा गया है वैसे बच्चों के बीच में जो लॉकडाउन में बिल्कुल अपने घर में बंद थे। Now transmission. Transmission through respiratory droplets and through a spread of fecal. Now symptom. Main symptoms are appear in such type of infection: pain in muscles, joint, slight body temperature raise, inactiveness so abdominal pain, dark urine. ये सब सारे सिम्टम्स दिखने को मिल रहा है। डायग्नोसिस। डायग्नोसिस के लिए आप एंटीजन डिटेक्शन कर सकते हैं, वायरस आइसोलेशन कर सकते हैं या पीसीआर के थ्रू आप वायरस को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। ट्रीटमेंट के लिए अगर आपको ऐसे लक्षण दिखाई पड़ते हैं बच्चों के अंदर तो आप इमीडिएटली डॉक्टर से कांटेक्ट करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा अटेंशन बच्चों के ऊपर आप देंगे।